हुआ है है गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल आयम आश्टुष और तो इस टॉपिक इद अधर वेस्टू से सैड दोस्तों हम जब भी दुखी होते हैं हम कहते हैं आयम सैड दोस्तों तो इंग्लिश में ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो हम सैड की बदले बोल सकते हैं तो मै कि भी बताऊंगा तो इस वीडियो को लास्ट तक देखेएगा क्योंकि लास्ट तक में आपको बहुत सारे वर्ड्स पदल चल जाएंगे और उनके मीनिंग्स भी लेट्स स्टाट द वीडियो So friends, our first word is sorrowful इसका मतलब होता है उदास होना For example, Jimmy looked sorrowful and dejected यानि Jimmy saw ये उदास और दुखी लग रहा था Okay, our next word is depressed इसका मतलब होता है इसका मतलब होता है उदास For example, Anna was depressed after gaining 10 kg weight यानि वो जे अना जो थी वो उसके 10 kg बढ़ गया था वेट में इसलिए वो बहुत दुखी हो गय थी Okay, our next word is downcast ये एक बहुत अच्छा वर्ड है जो आप बोल सकते है उस साइट की मतलब है इसका मीनिंग होता है मायूस यानि मायूस होना ये भी दुखी का synonym है For example, there should not be too downcast about the failure of the meeting यानि मान दीजिए कोई ग्रॉप हो उन्होंने कोई मीटिंग किया और वो और वो अच्छे से नहीं हो वो फेल हो गया मीटिंग तो उन्हें उत्मा मायूस नहीं होना चाहिए क्योंकि और भी चांसे रहते हैं ये सब करने के लिए मीटिंग्स करने के ल इसका मतलिब होता है उदास. For example, he is very melancholy with anger यानि वो बहुत उदास है और वो थो थोड़ा गुसा भी है ऐसा कुछ होगा होगा है जिसे वो गुसा और उदास होगा है. So guys, have you learned these words? So, in these words, in this video, I told you about some words which you can say instead of sad. So, thank you for watching today's video. I will be meeting you in our next video.